Welcome student. Now today we are going to start chapter number 18 class 4th. Chapter 18 applications and letters. क्या है चैप्टर? आपको क्या लिखना है? Applications लिखनी है और लेटर्स लिखने, तो वो आज हम सीखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? Applications की। देखिए सबसे पहले जो एप्लीकेशन है, write an application to your principal for remission of the fine. आपको क्या करना है, अपने प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखनी है जिसमें आपकी टीचर ने क्या मांगा है आपसे, फ़ाइन मांगा है, तो आपको क्या करवाना है, वो फ़ाइन माफ़ करवाना है। तो आपको क्या लिखनी है, एप्लीकेशन लिखनी है। तो देखिए कैसे लिखेंगे एप्लीकेशन। सबसे पहले द प्रिंसिपल आएगा, आपके स्कूल का नाम आएगा, स्कूल कहाँ पर है, जैसे central public school D B U Nagar Indore, April 2020 जो डेट है वो। Madam, I was ill yesterday, I could not send my application for leave. My class teacher has fined me 10 rupees. My father is a poor man, he can not pay fine, kindly remit my fine. I shall be thankful to you. Yours obediently Rahul Kumar, class fourth C, roll number 28। तो ये क्या था, एप्लीकेशन लिखने का तरीका था, जिसमें सबसे पहले आपको प्रिंसिपल का नाम लिखना है, आपके स्कूल का नाम लिखना है, उसके बाद स्कूल जहाँ पर है वहाँ का नाम लिखना है, डेट लिखेंगे, फिर जिसको भी लिख रहे जैसे मैम को लिख रहे तो मैडम, उसके बाद यहाँ पर जो दे रखा है इसके अंदर क्या आएगा, जो रीज़न है एप्लीकेशन का वो आएगा, नीचे थैंकफुल लिखेंगे, फिर यहाँ पे योर्स ओबीडियंटली में आपका नाम, क्लास का नाम और रोल नंबर आएगा। तो ये थी एप्लीकेशन नंबर 1। फिर देखिए application 2, write an application to your principal for sick leave. आप क्या है, बीमार है और आपको क्या लिखनी है, छुट्टी के लिए एप्लीकेशन लिखनी है। The principal, Moon public school, Gresham road, Nagda, date July 15। फिर sir, I beg to say that I am ill today, so I cannot come to school. Kindly grant me leave for 2 days. I shall be grateful to you. आप बीमार हो और आपको 2 दिन की लीव चाहिए, उसके लिए आप लोग को एप्लीकेशन लिखनी है। फिर वही योर्स ऑबीडिएंटली, आपका नाम, क्लास और रोल नंबर। तो ये जो है, ये दोनों क्या है, एप्लीकेशन दे रखी है, जिसमें आपको एक तो फ़ाइन के लिए माफ़ी की छूट चाहिए उसके लिए लिखनी है, और दूसरा आप बीमार हो रहे हो उसके लिए आपको क्या लिखनी है, एप्लीकेशन लिखनी है। ये दोनों एप्लीकेशन आपको होमवर्क में लिखनी है।
Next one is letter. Write a letter to your father for money. आपको अपने पापा को लेटर लिखना है जिसके अंदर क्या लिखना है, आपको पैसों के लिए लिखना है, आपको पैसे चाहिए। Boys hostel, modern public school, Adarsh Nagar, Jaipur. Date लिखेंगे, किसको लिख रहे हैं, डैड को लिख रहे हैं, तो क्या लिखेंगे, my dear dad. Hello dad, I am fine here and hope the same for you. You will be glad to know that I have passed fourth class. I have stood first in the class. Now I have to buy new books. तो आपको क्या खरीदनी है बेटा, न्यू बुक्स खरीदनी है। उसके लिए आपको क्या चाहिए, फाइव हंड्रेड रुपीज़ चाहिए। तो आप अपने पापा को क्या बोल रहे हो, मनी के लिए लेटर लिख रहे हो। Kindly send me five hundred rupees my money order. Pay my regards to mom and love the dear Sweety. Thanking you, yours obediently Satpal. तो ये क्या था, आपको लेटर लिखना था जिसके अंदर आपको पैसों की ज़रूरत थी, आपको न्यू बुक्स परचेज करनी है, तो आपने अपने फादर से बोला था। फिर नेक्स्ट है letter number four. Write a letter to your friend inviting him to spend summer vacations with you. Next letter में आपको क्या करना है, आपके फ्रेंड को लेटर लिखना है, आपकी समर वेकेशंस आने वाली है और आप उसको अपने साथ रहने के लिए बुलाना चाहते हैं। तो इसका फॉर्मेट देखिए, examination hall, DAV public school, twenty four April. My dear Pawan, किसको लिख रहे हैं आप, पवन को लिख रहे हैं। I am fine here and hope the same for you. I am writing this letter to invite you in Dehradun during summer vacation. कहाँ बुला रहे हैं आप उसको, देहरादून में। There are many places worth seeing in Dehradun. My father will make arrangement for us. We shall enjoy the beautiful scenes together. We can have lots of fun together. Please don't forget to write me. तो आपको क्या करना है, वेकेशंस के लिए देहरादून बुलाना है, तो आप उसको इनवाइट कर रहे हैं। Pay my regards to uncle and aunt, yours lovingly Ramesh. तो हमने देखा एक था एप्लीकेशन और एक था लेटर। लेटर एप्लीकेशन में हम क्या लिख रहे हैं, एक तो बीमार है उसके लिए और दूसरा हमारी फ़ाइन भरना था उसके लिए हम मैम से सॉरी बोल रहे हैं। और लेटर में किसको लिखना है, फादर से पैसे मंगवाने के लिए और दूसरा समर वेकेशन में फ्रेंड्स को बुलाने के लिए। अब एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर ए और बी आपको होमवर्क में करना है, जिसमें फर्स्ट लेटर में आपको क्या लिखना है, write a letter to a friend describing him और her about the marriage you attend. आपको अपने फ्रेंड को लेटर लिखना है जिसके अंदर आपने एक मैरिज अटेंड कर रही है उसके बारे में उसको डिस्क्राइब करना है। सेकंड में write a letter to your father describing a football match, और एक लेटर लिखना है आपके फादर को जिसमें आपका फुटबॉल मैच हुआ है स्कूल में, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। तो इन दोनों में आपको क्या करना है, लेटर लिखना है। तो आप ये कर लेना। उसके बाद question number one, two and three, four चारों जो है एप्लीकेशन और लेटर वो होमवर्क में है। और ये वाला जो है ए और बी, ये भी आपको क्या करना है, एक्सरसाइज होमवर्क में करनी है।
अब नेक्स्ट है चैप्टर नंबर 19 Stories. Stories में आपको क्या करना है, ये दोनों स्टोरी रीड करनी है। फर्स्ट स्टोरी है रीड द फॉलोइंग, जिसमें अंदर लेट्स कॉपरेट, ये पूरी स्टोरी है। और नेक्स्ट है story Ramdin and the king, ठीक है, ये स्टोरी आपको रीड करनी है। उसके बाद जो मेन है इसके अंदर वो ये है कि आपके एग्जाम में एक स्टोरी आएगी, ठीक है, जैसे ऐसी स्टोरी आ गई, इसमें आपको क्या दे दिया, पिक्चर्स दे दिया, और इन पिक्चर्स को देख के आपको क्या लिखनी है, स्टोरी लिखनी है। तो ये आपका क्या है, होमवर्क है। इन पिक्चर्स को देख के आपको स्टोरी लिखनी है, ये स्टोरी आप कंप्लीट कर लेना। और स्टोरी जो पहले वाली है वन और टू वाली, लेट्स कॉपरेट और रामादीन एंड द किंग, ये आपको क्या करनी है, होमवर्क में करनी है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप पूछ लेना। और ये वाला जो Stories है आपको इस पिक्चर को देख के कोशिश करना है कि ये स्टोरी कौन सी है, इसको कैसे लिखेंगे। ओके, थैंक यू.